हेलो एवरीवन, मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज और ये आपका अपना फेवरेट चैनल ScienceWorld. आज की वीडियो में हम क्लास नाइन्थ की बायोलॉजी का जो चैप्टर है tissue, इसके नोट्स को डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, tissue चैप्टर के जितने भी टॉपिक्स हैं सभी टॉपिक्स को हमने ओवरऑल पाँच पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। Number first, introduction of tissue. इस टॉपिक में हम समझेंगे कि tissue क्या होते हैं, किसे कहते हैं एक्चुअल में tissue, डिफाइन क्या हो सकता है tissue का। सेकंड हमारा टॉपिक रहेगा प्लांट tissue, जिसमें हम प्लांट tissue का एक फ्लो चार्ट डिस्कस करेंगे कि प्लांट tissue कितने प्रकार के होते हैं, ये सब एक फ्लो चार्ट के फॉर्म में। थर्ड हमारा टॉपिक रहेगा टाइप्स ऑफ प्लांट tissue. जो हम फ्लो चार्ट देखेंगे सेकंड टॉपिक में, उसके हर एक एक पार्ट को डिटेल में समझेंगे, उनकी लोकेशन क्या होती है, कहाँ क्या फंक्शन परफॉर्म करते हैं ये प्लांट tissue, ये सारी डिटेल आएगी आपके पास नंबर थर्ड टॉपिक में। नंबर फोर्थ हमारा टॉपिक रहेगा एनिमल tissue. एनिमल tissue क्या है, कितने प्रकार के एनिमल tissue होते हैं, ठीक है। वैसे एनिमल tissue को टोटल चार प्रकार में बांटा जाता है, तो ये सारी चीज़ें हम फ्लो चार्ट के तौर पर समझेंगे, क्योंकि किसी भी चैप्टर के लिए फ्लो चार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। हालांकि फ्लो चार्ट एग्जाम में नहीं आएगा, लेकिन फ्लो चार्ट मदद करेगा आपकी पूरे चैप्टर के टॉपिक्स को कनेक्ट करने में, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट टॉपिक हमारा होगा टाइप्स ऑफ एनिमल टिश्यूज़। जितने भी टॉपिक्स होंगे फ्लो चार्ट में एनिमल tissue के, उन सभी टॉपिक को, सभी टिश्यूज़ को हम डिटेल में समझेंगे, उनके फंक्शन, उनकी लोकेशन, सारी डिटेल समझ के चलेंगे हम जितने प्रकार के टिश्यूज़ हैं नंबर फिफ्थ टॉपिक में। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो का फर्स्ट टॉपिक, इंट्रोडक्शन ऑफ। देखिए, tissue चैप्टर के कंप्लीट नोट्स को हम टोटल तीन वीडियो में बांट कर चल रहे हैं। आज की वीडियो पार्ट फर्स्ट है, जिसमें हम इंट्रोडक्शन ऑफ tissue को समझेंगे और कुछ पार्ट लेंगे प्लांट tissue का। चलिए सबसे पहले अब इंट्रोडक्शन लेते हैं tissue का। Tissue एक्चुअल में है क्या, किसको कहते हैं tissue? अगर आपसे डेफिनेशन पूछी जाती है तो हमें क्या डेफिनेशन एग्जाम में लिखनी चाहिए, ये मालूम होना बहुत ज़रूरी है। Tissues are group of similar cells. Tissues क्या होते हैं? ग्रुप्स होते हैं सिमिलर सेल्स का। एक ही प्रकार की सेल मिलकर जब सेम ओरिजिन दिखाती है और सेम फंक्शन परफॉर्म करती है, तो ऐसे ग्रुप को बोलते हैं tissue. ठीक है, देखिए मैं इसको मार्क कर देता हूं, सेम ओरिजिन और सेम स्पेसिफिक फंक्शन, एक पर्टिकुलर फंक्शन। मानकर चलिए एक एग्जांपल के तौर पे मैं आपको समझा रहा हूं कि 50 सेल्स हैं, 50 सेल्स का जो ग्रुप है, सिमिलर सेल्स हैं वो सभी, उन सबका ओरिजिन एक ही लोकेशन से है और साथ में सेम फंक्शन वो परफॉर्म करती हैं, तो ऐसे सेल्स के ग्रुप को हम बोलेंगे कि भाई ये एक tissue है।
क्लियर? अब सबसे पहले tissue के बारे में किसने बताया था? बाइकेट वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने सबसे पहले बताया tissue के बारे में। सीलेंट्रेट एक ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है, उनमें उन्होंने सबसे पहले इसको ऑब्जर्व किया था। क्लियर? यहाँ पर ये स्पेलिंग लिखी हुई है, यहाँ पर देखिए लास्ट में लिखा हुआ मिल जाएगा आपको सीलेंट्रेट। तो याद रखिएगा कि tissue किसे कहते हैं? Group of similar cells that have same origin and specific function. अब आते हैं कुछ पॉइंट्स पर। Number first point, organs are group of different types of tissue. भाई tissue तो हमें पता चल गया, टिश्यूज क्या होते हैं, सिमिलर सेल्स के मिलने से tissue बनते हैं। लेकिन ऑर्गन किसे कहते हैं? Organs are group of different type of tissues performing the some specific function such as stomach, heart, liver, lungs, बहुत सारे स्ट्रक्चर। आपने ह्यूमन बॉडी में बहुत सारे ऑर्गन्स के बारे में सुना होगा। स्टमक जैसे उसमें से एक एग्जाम्पल हमने लिया है, सेकेंड एग्जाम्पल है हार्ट। इस तरह से आप कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। तो ऑर्गन किसे कहते हैं? एक ऑर्गन उसको कहा जाता है जिसमें कुछ प्रकार के टिश्यूज शामिल होते हैं, परफॉर्म करते हैं अपना एक यूनिक फंक्शन। ठीक है, इसको हम बोलते हैं ऑर्गन। आप सिंपल ये भी समझ सकते हैं कि जैसे आपने छोटी क्लास में सुना भी होगा, सेल्स के मिलने से tissue बनते हैं, टिश्यूज़ के मिलने से ऑर्गन बनते हैं। ठीक है, तो ऑर्गन के लिए आप ये डिफाइन ध्यान रखेंगे कि group of different types of tissues performing the some specific function such as stomach, heart, या कोई भी आप ऑर्गन डाल सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं ऑर्गन सिस्टम पर। Entire organ that comes together to perform some specific function. जब बहुत सारे ऑर्गन मिलकर एक पर्टिकुलर कुछ फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं उसको बोलते हैं ऑर्गन सिस्टम। याद रखिएगा इसमें एक से ज़्यादा ऑर्गन शामिल होते हैं। ठीक है, तो ये तो हमने अभी समझा कि भाई tissue किसे कहते हैं और साथ ही कुछ उसके पॉइंट्स। देखिए यहाँ पर आपके सामने एक फ्लो चार्ट दिखाया जा रहा है। इस फ्लो चार्ट में मैंने सभी प्लांट tissue के जितने भी पार्ट्स होते हैं सबको इंक्लूड कर दिया है। फ़ायदा क्या होगा इस फ्लो चार्ट से? एग्जाम में तो चांसेस नहीं है फ्लो चार्ट वगैरह आने के, लेकिन आपकी मदद करेगा कि भाई पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, जाइलम वेसल्स ये किसके अंदर आते हैं, कौन सी कैटेगरी के अंदर हमें प्लेस करना चाहिए, है ना। ये क्या परमानेंट tissue है या फिर ये मेरिस्टेमेटिक tissue है, ये सारी चीज़ें। ठीक है, तो ध्यान से समझिएगा प्लांट tissue के फ्लो चार्ट को। देखिए प्लांट tissue को हमने दो कैटेगरी में बांटा हुआ है, नंबर फर्स्ट मेरिस्टेमेटिक tissue और नंबर सेकंड परमानेंट tissue. ठीक है, अब देखिए मेरिस्टेमेटिक tissue को भी तीन पार्ट में बांटा हुआ है। First apical meristem, second lateral meristem, third intercalary meristem. Clear? तो तीन पार्ट में आपको बांटना है मेरिस्टेमेटिक tissue को। अब आते हैं नेक्स्ट परमानेंट tissue को, कितने पार्ट्स में बांट सकते हैं।
परमानेंट tissue में दो कैटेगरी बनाई जाती हैं, सिंपल और कॉम्प्लेक्स। सिंपल के अंदर तीन कैटेगरी होती हैं, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा। ठीक है, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा। ठीक इसी तरह कॉम्प्लेक्स के अंदर भी दो मेन कैटेगरी होती हैं, जाइलम और फ्लोएम। जाइलम फ्लोएम तो आपने सुना भी होगा, जाइलम वाटर का ट्रांसपोर्ट करता है ना, वाटर मिनरल्स का। बाकी फ्लोएम जो होता है वो फूड का ट्रांसपोर्ट करता है। जाइलम के अंदर भी दो मेन कैटेगरी होती हैं, वैसे चार होती हैं पर दो मेन कैटेगरी हैं, जाइलम वेसल्स और ट्रैकीड्स। इसी तरीके से फ्लोएम के अंदर भी दो कैटेगरी होती हैं, सीव ट्यूब और कंपेनियन सेल। याद रखिएगा, फ्लो चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक को अच्छे से समझने के लिए, क्योंकि कनेक्टिविटी बनाता है। उसके जो सब डिवीज़न होते हैं या उसके अंदर जो छोटी-छोटी कैटेगरीज बनती हैं उन सबको जोड़कर चलता है फ्लो चार्ट। अब आते हैं नेक्स्ट प्लांट tissue पर। प्लांट tissue क्या है, किसको कहते हैं हम plant tissue? Group of cells having same origin and cooperative with one another to performing a similar function. Cells का एक ऐसा गुच्छा, सेल्स का एक ऐसा क्लस्टर, ठीक है, याद रखिएगा, सेल्स का एक ऐसा क्लस्टर जिसका ओरिजिन सेम होता है और जो एक दूसरे से सेल्स मिलकर काम करती हैं, कोऑपरेटिव होती हैं। कोऑपरेटिव मतलब मिलजुल कर काम करना, परफॉर्म करती हैं सिमिलर फंक्शन, तो उसको हम बोलते हैं tissue. ठीक है, जब प्लांट की बात करेंगे तो प्लांट tissue का जिक्र आएगा। अगर हम यही चीज़ एनिमल्स में लेते हैं तो एनिमल tissue बोलेंगे। डेफिनेशन सेम है, थोड़ा सा चेंज करना है आपको। क्लियर? अब बात आती है कि अगर हम स्टडी कर रहे हैं tissue की तो उसको क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं हम हिस्टोलॉजी। ठीक है, यहाँ पर देखिए लिखा मिलेगा आपको, is called histology. ठीक, नेक्स्ट नंबर आता है depending upon constitution of cells. Cells के मिलने के आधार पर, सेल्स के एक तरह से टाइप्स के बेसिस पर, है ना, यहाँ पर टिश्यूज को दो मेन टाइप्स में बांटा हुआ है। नंबर फर्स्ट आता है सिंपल tissue. क्या होते हैं सिंपल tissue? भाई बिल्कुल सिंपल डेफिनेशन है, it is made up of similar cells. ये सिमिलर सेल के मिलने से बने होते हैं। ठीक है, एक ही प्रकार की सेल के मिलने से जो tissue बनते हैं वो सिंपल tissue होते हैं। Next complex tissue. Complex tissue क्या होते हैं? It is made up of two और more than two types of cells. Simple और कॉम्प्लेक्स में बहुत आसानी से डिफरेंस क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे दो या दो से ज़्यादा प्रकार की सेल्स होती हैं और वहाँ पर एक ही प्रकार की सेल्स। ऐसा नहीं मैंने कहा कि सिंपल के अंदर सिर्फ एक ही सेल होती है, एक ही टाइप की सेल होती है, ठीक है, लेकिन कॉम्प्लेक्स tissue में दो या दो से ज़्यादा प्रकार की सेल्स पाई जाती है। अब आते हैं नेक्स्ट लाइन पर, based on capacity. Based on capacity, क्षमता के आधार पर डिवाइड किया जाता है प्लांट tissue को कुछ कैटेगरी में। और वो कितनी कैटेगरी होती हैं? दो फंडामेंटल यहाँ पर आपको कैटेगरी मिलती हैं।
सबसे पहला नंबर आता है यहाँ पे मेरिस्टेमेटिक tissue का, कि भाई मेरिस्टेमेटिक tissue फर्स्ट कैटेगरी है जो हमारे प्लांट tissue के अंदर आपको मिलती है। ठीक है, अब समझते हैं मेरिस्टेमेटिक tissue क्या है। It is a simple tissue that composed of a group of similar and immature cell. देखिए मेरिस्टेमेटिक tissue एक प्रकार के सिंपल tissue होते हैं जिसमें एक ही प्रकार की सेल मिलती हैं, जैसा हमने अभी सिंपल tissue की डेफिनेशन में भी समझा। और इसमें जो सेल्स होती हैं वो इमैच्योर सेल्स होती हैं। कैसी होती हैं? Immature cells which can divide and form new cell, जिसमें कैपेसिटी होती है डिवाइड होने की और नई नई सेल्स को बनाने की। ठीक है, तो it is a simple tissue that composed of group of similar and immature cell which can divide, which can divide and form new cell. नई नई सेल यहाँ पर बनती हैं। अब आते हैं इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स पर। कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब कुछ लक्षण जिसके आधार पर आप इनको पहचान सकते हैं बहुत आसानी से। Number first, ability to grow. इनमें ग्रो करने की क्षमता होती है। ठीक है, देखिए क्या होते हैं ना, स्टार्टिंग tissue होते हैं, बल्कि आप सिंपल कह सकते हैं बहुत छोटी सी लाइन में मेरिस्टेमेटिक का अगर आप डिफाइन देना चाहते हैं, highly dividing tissue in a plant is called meristematic tissue. ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। अब आते हैं फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स पर, ability to grow and divide. ठीक है, ये तो हो चुकी है, है ना। अब सेकंड पॉइंट देखते हैं इसका, एब्सेंस ऑफ इंटरसेलुलर स्पेस। यहाँ पर सेल्स के बीच में जो इंटरसेलुलर स्पेस है वो नहीं होता है, एब्सेंट रहता है। ठीक है, डेंस साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म थोड़ा गाढ़ा सा होता है। ठीक है, डेंस साइटोप्लाज्म होता है। माइटोकॉन्ड्रिया हैव सिंपल स्ट्रक्चर, कोई कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर नहीं मिलती यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया की। नेक्स्ट आता है rate of respiration is very high. In cells के अंदर जो मेरिस्टेमेटिक tissue की सेल्स होती है, ये मेरिस्टेमेटिक tissue जो पाए जाते हैं प्लांट बॉडी में, उसमें रेट ऑफ रेस्पिरेशन काफ़ी हाई देखने को मिलता है। वॉल्स जो होती हैं इन टिश्यूज़ की सेल्स की काफ़ी थिन होती हैं और सेल्यूलोज के मिलने से बनी होती हैं। ये सेल्यूलोज वाला पॉइंट आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूर याद रखना है। ठीक है, इसको मार्क कर लेते हैं, सेल्यूलोज। क्लियर। तो ये तो कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई मेरिस्टेमेटिक tissue की। चलिए आते हैं अब नेक्स्ट पॉइंट पर। मेरिस्टेमेटिक सेल्स जो होती है ना, उनमें डिवीजन होता है और अलग-अलग प्रकार की ये सेल्स को फॉर्म करती हैं। डिपेंडिंग अपॉन देयर ओरिजिन, उनके ओरिजिन को लेकर अगर देखा जाए, मेरिस्टम को देखिए दो कैटेगरी में बांटा गया है, प्राइमरी मेरिस्टम और सेकेंडरी मेरिस्टम। सेकेंडरी मेरिस्टम हालांकि कुछ अलग नहीं है, जो प्राइमरी स्टेज होती है ना, जब वो कंप्लीट हो जाती है तो आगे की स्टेज में उसको हम क्या बोलते हैं, सेकेंडरी, जिसमें डिवीजन की प्रॉपर्टी को लेकर थोड़ा सा चेंज देखने को मिलता है। चलिए अब देखते हैं सबसे पहले प्राइमरी मेरिस्टम।
Primary meristem are those meristematic tissue which are derived directly from the meristem of embryo. जो मेरिस्टम का एम्ब्रियो होता है वहाँ से डायरेक्टली ड्राइव्ड हो जाते हैं, डायरेक्टली प्रोड्यूस होते हैं जो टिश्यूज़, मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज़, उसको हम क्या बोलते हैं? प्राइमरी मेरिस्टम, मतलब इनिशियल लेवल के जो टिश्यूज़ होते हैं, ठीक है। और जब इनमें अच्छी खासी मैच्योरिटी आ जाएगी तो हम इसका नाम चेंज कर देंगे और सेकेंडरी मेरिस्टम बोल देंगे। सिंपल है, प्राइमरी और मेरिस्टम बहुत ईजी है। डिपेंड अपॉन देयर पोजीशन, अभी जो प्राइमरी मेरिस्टम होते हैं, जो इनिशियल लेवल के मेरिस्टम tissue होते हैं, इनकी पोजीशन के आधार पर यहाँ पर तीन कैटेगरी देखने को मिलती है। Number first, apical meristem. Apical meristem को आप अपेक्स नाम भी दे सकते हैं। अपेक्स का मतलब क्या होता है? टिप पार्ट, जैसे कि स्टेम का टिप पार्ट या शूट का टिप पार्ट, रूट का टिप पार्ट, ठीक है। तो जो बिल्कुल एंडिंग वाला पॉइंट होता है उसको हम क्या बोल रहे हैं? अपेक्स, ठीक है। तो एपिकल मेरिस्टम के बारे में देखिए क्या हमें मालूम होना चाहिए कि ये कहाँ पर होते हैं। सबसे पहली बात तो यही, ये तो आपको क्लियर हो गया कि टिप पर मिलते हैं, चाहे वो स्टेम के टिप वाला पार्ट हो या रूट्स का जिक्र किया जाए उसमें। They produce growth in length, चौड़ाई की तुलना में ये लेंथ को बढ़ावा देते हैं, तो produce growth in a length. Second, second intercalary meristem. These meristematic tissue present at internode of stem. जो स्टेम का मिडल पार्ट होता है वहां पर पाए जाते हैं intercalary meristematic tissue and the base of leaf, जो लीफ बेस होता है वहां पर मिलते हैं। तो ये दो मेन लोकेशन है कि कहाँ मिलेंगे हमें इंटरकैलरी मेरिस्टम, ठीक है। These help in elongation of organ, तो ऑर्गन की लेंथ को बढ़ाने में मदद करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट कैटेगरी आती है lateral meristem. Lateral meristem occurs on the sides and take part in increasing the girth of the plant. जो प्लांट बॉडी के स्टेम का जो डायमीटर होता है, ठीक है, जो उसका डायमीटर होता है उसको बढ़ाने में मदद करता है। गिर्थ मतलब चौड़ाई को बढ़ाने में मदद करता है, ठीक है। इस पॉइंट को आप मार्क कर लेना, increase the girth of plant. Lateral meristem क्या करते हैं? प्लांट बॉडी का जो स्टेम वाला पार्ट होता है उसकी चौड़ाई को बढ़ाने में मदद करते हैं। और प्रेजेंट कहाँ होते हैं? अगर हम लोकेशन की बात करें तो देखिए स्टेम में जो बाउंड्री वाली लेयर होती है ना, बिल्कुल एक्सट्रीम एंड जो होता है, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं? बार्क, पेड़ की छाल बोल देते हैं जनरल लैंग्वेज में। तो उसके जस्ट नीचे प्रेजेंट होते हैं लेटरल मेरिस्टम, क्योंकि बार्क तो देखिए क्या होता है ना, एक तरह के डेड टिश्यूज होते हैं, वो धीरे धीरे हटते रहते हैं स्टेम वाले पार्ट से। तो आपको ध्यान रखना है कहाँ मिलते हैं लेटरल मेरिस्टम, बार्क के जस्ट नीचे और जिम्नोस्पर्म के वस्कुलर बंडल में, ठीक है। It is responsible for increasing the diameter of stem, ये बात तो पहले ही आ चुकी है कि भाई गिर्थ को बढ़ाने में मदद करते हैं, ठीक है।
और बाकी इसमें एग्जाम्पल आप कैम्बियम वगैरह डाल सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए अब आता है topic secondary meristem. Secondary meristem मैंने आपको स्टार्टिंग बताया, जो इनिशियल लेवल के मेरिस्टेमेटिक tissue होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, प्राइमरी। और जब उसमें एक मैच्योरिटी आ जाती है उसके बाद हम उसका नाम चेंज कर देते हैं और बोल देते हैं कि भाई ये सेकेंडरी मेरिस्टम है, ठीक है। और उसी के बेस पे फिर आगे चलकर परमानेंट tissue फॉर्म होते हैं। आपने अभी देखा भी था स्टार्टिंग में जो फ्लो चार्ट था प्लांट tissue का, उसमें परमानेंट tissue एक हेडिंग डाला हुआ था। तो याद रखिएगा कि किस तरह से बनेंगे परमानेंट tissue और सेकेंडरी मेरिस्टम कहाँ से आ रहे हैं, ये चीज़ याद रखनी है, ठीक है। और बाकी इसमें कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स वगैरह डाली हुई हैं। They are cylindrical meristem. These meristem give rise to secondary tissue that constitute together the secondary growth. ये आगे की जो भी ग्रोथ होती है स्टेम के अंदर वो सब इसी के कंट्रोल में होती है। कॉमन एग्जांपल्स क्या हैं इसके? Vascular cambium of root, interfascicular cambium. इसमें से देखिए काफ़ी सारे नाम लिखे हुए हैं, आप कोई एक एग्जाम्पल के तौर पर याद कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर। अब देखिए मैं आपको एक बार फ्लो चार्ट दिखा देता हूँ जो हमने स्टार्टिंग में भी समझा था। इसको पहले इरेज कर लेते हैं। देखिए ये हमने फ्लो, देखिए ये प्लांट tissue का फ्लो चार्ट है। अब हमने इसमें से क्या-क्या टॉपिक कवर कर लिए हैं उसको देखते हैं। प्लांट tissue क्या होते हैं वो हम समझ चुके हैं कि इसमें इसके एक्चुअल डेफिनेशन क्या होनी चाहिए। मेरिस्टेमेटिक tissue, उसके अंदर दो कैटेगरी हमने देखी, सिंपल और कॉम्प्लेक्स वगैरह, ठीक है, और प्राइमरी सेकेंडरी भी नाम दे सकते हैं उसको। बाकी मेरिस्टेमेटिक tissue के अंदर एपिकल मेरिस्टम, लेटरल मेरिस्टम और इंटरकैलरी मेरिस्टम, ये सब चीज़ें हम कवर कर चुके हैं। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे परमानेंट tissue से, ठीक है। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था, जो tissue चैप्टर है इसको हमने टोटल तीन वीडियो में बांटा हुआ है। तो आज के वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में पार्ट सेकंड में। जुड़े रहिए ScienceWorld चैनल से और इसी तरह से सपोर्ट करते रहिए। वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।